तो अभी सुबह का टाइम हो रहा है और इन लोग का जो घर है ना, रहने वाला घर, दरवाज़ा मैं खोल दी थी। तो ये जो मुर्गी है ये ना फंस गई थी। अंदर थोड़ा सा टूटा हुआ साइकिल है एक तो उसी के अंदर वो फंस गई थी और उसको मैं हाथ से फिर निकाल के बाहर ले आई हूँ। और अभी इन लोग को निकाल दी हूँ क्योंकि मम्मी रहती हैं तो करती हैं, नहीं तो मैं भूल जाती हूँ, इसी वजह से सुबह सुबह खोल दी हूँ दरवाज़ा।
Hello everyone, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? तो अभी साढ़े सात बज रहा है सुबह का और मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। और अभी सुबह कुछ नहीं है नाश्ते में तो मैं जा रही हूँ दुकान पे सेवई लाने के लिए और उसी को भैया के लिए बनाऊँगी। तो फिर पहले लेके आती हूँ और फिर उसके बाद मिलूँगी आप सभी से। और ब्लॉग पे बने रहिए और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ऑल पे, और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे थोड़ी देर बाद। तो सेवई मैं लेके आ गई हूँ, यहाँ पे देखिए ये। और अभी ना लाइट नहीं है, यहाँ पे है, देखिए उधर लाइट है, लेकिन ये इन्वर्टर का है। तो ये बना लेती हूँ पहले और फिर मैं आपसे आपको दिखाऊँगी तभी, क्योंकि लाइट भी नहीं है तो इसी वजह से मैं नहीं शेयर कर पाऊँगी। तो इसीलिए मैं पहले इसको बना लेती हूँ और फिर बाद में दिखाऊँगी आप सभी को।
और अभी मैं यहाँ पे सेवई बना ली थी, सिंपल से बनाई थी, थोड़ा सा चीनी, हल्का सा नमक और पानी से ही बनाई थी। और दूध नहीं डालते हैं हम लोग, पानी से ही बनाते हैं क्योंकि दूध का भैया बस थोड़ा बहुत खाते हैं, घर पे मम्मी नहीं खाती है, मैं भी नहीं खाती हूँ, कोई पसंद ही नहीं करता है उतना, इसी वजह से। और थोड़ा सा मैं यहाँ पे बाहर लेके आ गई थी क्योंकि जेनी को मुझे खिलाना था, मैं तो नहीं खाऊंगी तो इसी वजह से जेनी को यहाँ पे खिला रही थी, तो वो खा ही नहीं रही थी। देखिए निकाल रही है, मुंह पे ले रही है, निकाल रही है और फिर उसी को ही खेल रही है पूरा नीचे। तो इसको ना पूरा इधर उधर करके फिर इधर उधर का बातें थोड़ा सा बहला फुसला के फिर थोड़ा बहुत इसको खिला दी थी। और फिर बाद में दादी आई थी और बोल रही थी कि थोड़ा सा वो खाई है इसी वजह से शायद नहीं खा रही है ऐसे करके, लेकिन थोड़ा सा टाइम हो गया है, खा लेना चाहिए, नहीं खा रही है वो, नखरा कर रही है ऐसे करके फिर दादी बोल रही थी। तो बच्चे जो है ना उनको फिर बहला फुसला के खिलाते हैं तो ही वो खाते हैं, नहीं तो नहीं खाते। इसी वजह से ही इसको थोड़ा सा मैं कुछ भी बनाती हूँ तो थोड़ा बहुत खिला देती हूँ। और अभी यहाँ पे मम्मी फ़ोन की थी तो ना खाना बनाने के लिए बोल रही थी, कल नहीं आ पाए थे मम्मी, शाम को ट्रेन नहीं था तो इसी वजह से आ जाएंगे।
तो इसी वजह से मम्मी बोल रही थी खाना बना लो ऐसे करके। तो पहले मैं यहाँ पे वो सब आने के पहले मैं यहाँ पे रोटी बना रही हूँ, क्योंकि उन लोग को आते आते ना बारह, साढ़े बारह ऐसे कुछ बज गया था। तो अभी तो साढ़े दस ऐसे के टाइम हो रहा था तो मैं सोची कि पहले रोटी बना देती हूँ और फिर बाद में खाना बना लूँगी। तो थोड़ा गर्म भी रहेगा ना तो वो सब खा लेंगे तो सही रहेगा। और कल का जो सब्ज़ी आया था वो थोड़ा सा बचा हुआ है तो उसको गरम करके भी खा लेंगे ऐसे करके। फिर मैं यहाँ पे रोटी बना लूँगी और उसको सेकूँगी। और सुबह मैं सेवई बनाई थी तो भैया अभी तक खाए नहीं हैं, वो आएँगे तो उनको फिर दे दूँगी। दुकान पे चले गए थे, सुबह ही पापा नहीं रहते हैं ना तो इसी वजह से ना जल्दी से उठ के फिर दुकान पे चले जाते हैं। और पापा भी सुबह दुकान पे जाते हैं, पापा तो नहीं है अभी तो इसी वजह बहुत जल्दी उठ के चले गए थे भैया दुकान पे और मैं घर का सारा काम कर ली थी। और अभी यहाँ पे मैं रोटी सेक लेती हूँ जल्दी से। तो रोटी तो आप सभी को पता ही है मतलब सही से मुझे सेकना भी नहीं, सेकना मतलब मेरा रोटी उतना फूलता भी नहीं है, बाई चांस कभी फूल जाए तो बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ पे कपड़े से ना मैं जैसे पक जाएगा अंदर रोटी, कच्चा नहीं रहता है, जब फूलता है तो पूरा पक जाता है, कच्चा रहता है तो नहीं फूलता है। लेकिन मैं यहाँ पे कपड़े से थोड़ा सा दबा दबा के इसी तरह फिर अच्छे से पका लूँगी और फिर बना लूँगी रोटी ये। तो बस पहले इसको बना लेती हूँ और फिर उधर मैं चावल चढ़ाई हुई हूँ, क्योंकि चावल मेरा दाल भी उधर चढ़ाया हुआ था, दाल तो हो गया था, मैं इंडक्शन पे चढ़ाई थी। और जो बोर्ड आपको दिख रहा है ना साइड पे देखिए उधर ऊपर, तो वो बोर्ड ना एक ही मतलब स्विच, एक ही स्विच है और एक ही इंडक्शन का या तो लगाओ या फिर लाइट का लगाओ, दूसरा वाला कनेक्शन नहीं है। तो इसी वजह से पहले मैं दाल बना ली थी और उसके बाद फिर मैं यहाँ पे खाना बना रही हूँ, क्योंकि लाइट नहीं मतलब घर लाइट ऑन नहीं रहेगा तो फिर शूट भी नहीं कर पाऊँगी, तो इसी वजह से। और दूसरा वाला कनेक्शन करेंगे बोल रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा ना बहुत बार जो वेयर है हम लोग का लाइट तो उसको लगा चुके हैं, लेकिन बल्ब पूरा ख़राब हो जा रहा है। दूसरा सेटिंग करके फिर लगाएँगे तो सही रहेगा, तब हो जाएगा। और अभी यहाँ पे भैया आए थे और बोल रहे थे कि क्या बनाई हो दो खाने के लिए, ऐसे बोल रहे थे। तो मैं सेवई उधर रख दी थी उनके लिए अलग से निकाल के, तो वही उनको दे दी थी। कुछ भी ना, जैसे कि दस या साढ़े दस ऐसे कुछ बज जाता है, थोड़ा सा दुकान पे रहते हैं और उनको भूख ज़्यादा लगता है तो ही खाने के लिए आते हैं, नहीं तो उतना ज़्यादा कुछ भी खाने का पसंद भी नहीं करते हैं। तो यहाँ पे मैं दाल फ्राई कर रही थी, थोड़ा सा ऑयल और भी जो भी डालना था, सरसों और थोड़ा सा कड़ी पत्ता, टमाटर, प्याज सब डाल के अच्छे से भून ली थी यहाँ पे देखिए। और उसके बाद अभी मैं दाल पे डाल दूँगी इसी तरह। और घर पे इसी तरह ही हम लोग दाल को फ्राई करते हैं, हमेशा इसी तरह फ्राई करते हैं और इस तरह फ्राई करने से बहुत ही अच्छा लगता है, तो इसी तरह ही फ्राई करते हैं। कोई कोई जो चम्मच होता है बड़ा वाला दाल निकालने वाला चम्मच, उसी से भी थोड़ा सा ऑयल डाल के ऐसे सरसों या जीरा ऐसे उसे डाल के फिर करते हैं, लेकिन उससे हम लोग नहीं करते हैं, इसी तरह ही कर देते हैं। और अभी मेरा दाल तो बन गया था, चावल भी इधर बन गया था, तो बस मैं अभी यहाँ पे मार निकाल देती हूँ। और अभी यहाँ पे देखिए ये मम्मी सब आ गए थे, दोपहर का टाइम हो रहा था यहाँ पे, और मैं मौसमी का जो जूस है वही बना रही थी, क्योंकि हम लोग के चर्च से ना सिस्टर्स, दोनों सिस्टर्स आए हुए थे, तो उन्हीं के लिए जूस यहाँ पे बना रही थी। और बीच में भैया मतलब भूख लग रहा था उनको, दोपहर को ही जैसे साढ़े दो या तीन ऐसे बजने वाला वाला था, ढाई ऐसे कुछ, तो उनको दे दी थी थोड़ा सा, और यहाँ पे निकाल दी हूँ दो ग्लास पे। और अब यहाँ पे देखिए घर के पास ना एक सांप दिख रहा था, मतलब कि घर के अंदर ही जा रहा था, और दादी देखे थे और मम्मी देखे तो उन्हीं को हम लोग भगा रहे थे। और ये सांप ना जा ही नहीं रहा था, यहाँ जो जितना भी घास दिख रहा है ना, एक घास के अंदर ही यहाँ पे मतलब चुप होके ऐसे रह गया था, जा ही नहीं रहा था। उसको कितना भगा रहे थे फिर भी नहीं जा रहा था। अभी जैसे बहुत सारा जैसे घास है ना तो डर लगता है, और इसी वजह से उसको भगा दिए थे। और यहाँ पे देखिए दादी अपना यहाँ पे जो खेत पे अभी का टाइम पे जब बारिश स्टार्ट हुआ था ना, हम लोग खेत का काम कर रहे थे, तभी ये उड़द की जो बीज है, जो दाल बोलते हैं, वही ये किया गया था। और अभी ये हो गया है। और अभी के टाइम पे जो अक्टूबर पे डालेंगे तो वो खेत पे हम लोग डाले हैं, वो अलग से है, तो वो भी बाद में हो जाएगा। और अभी यहाँ पे देखिए जेनी को सारे बच्चे यहाँ पे शाम के टाइम हो रहा था और सब हंसा रहे थे। देखिए पूरा कितना हंस रही है ये।
दाल खाई समर अरे समर
उस टाइम पे तो बस आज का ब्लॉग यहीं पे एंड कर रही हूँ। फिर मिलेंगे कल नेक्स्ट और एक वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.